हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे kadai paneer. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। और हम शुरू करते हैं kadai paneer बनाना। kadai paneer बनाने के लिए मैंने लिया है 100 ग्राम Paneer और Paneer को मैंने इस आकार में काटा है। और मैंने लिए हैं दो बड़े प्याज। प्याज के हमें थोड़े बड़े पीसेस इस आकार में काटने हैं। दो shimla mirch, shimla mirch को चकोर काटना है। ग्रेवी के लिए हमें चाहिए दो tamatar की प्यूरी, एक बड़ा प्याज जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, kadai paneer masala, degi mirch और तीन चम्मच malai. अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम डालेंगे अमूल बटर। बटर को मेल्ट होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे प्याज जिसको हमने बड़े आकार में काटा था। प्याज को हमें हल्का सा भूनना है। इसे आप बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनें और जब इसका लाइट सा गोल्डन कलर आ जाए, ये कुछ इस तरह के हो जाएं, तब हम इसमें डालेंगे shimla mirch. Shimla mirch डालने के बाद अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे जिससे कि shimla mirch में थोड़ी सॉफ्टनेस आ जाए। तो देखिए दो से तीन मिनट बाद ये कुछ इस तरह के हो जाएंगे और अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम डालेंगे Paneer और Paneer को भी हमें गोल्डन ब्राउनिश कलर आने तक भूनना है। आप Paneer को लगातार ना चलाएं क्योंकि वरना Paneer के पीसेस टूट जाएंगे। तो आप Paneer के पीसेस को बीच-बीच में पलटते रहें जिससे कि सभी तरफ से उसमें एक अच्छा सा कलर आ जाए, कुछ इस तरह से। और अब Paneer को भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में हम डालेंगे अमूल बटर और बटर को मेल्ट होने के बाद हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किए हुए प्याज। प्याज को अब हमें सुनहरा होने तक भूनना है और प्याज के भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे tamatar की प्यूरी। प्यूरी डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच degi mirch, इसे कश्मीरी लाल मिर्च भी कहते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच malai और malai डालने के बाद आप इसे लगातार चलाते रहें जिससे कि malai इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और उसके पीसेस ना रह जाएं।
ये सभी काम आप लो टू मीडियम फ्लेम पर ही करें, आपको तेज़ गैस पर ग्रेवी नहीं बनानी है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच kadai paneer masala. ये Homemade kadai paneer masala है और इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से चेक कर सकते हैं। अब हम ग्रेवी को मीडियम फ्लेम पर इसी तरह पकाएंगे और जब आपको लगे कि ये मसाले घी छोड़ने लगे हैं तो अब हम इसमें डालेंगे एक बाउल पानी। पानी में मैंने दो चम्मच दूध मिक्स किया है, आप चाहें तो नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ग्रेवी को हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे और इसको पकने के बाद अब हम इसमें डालेंगे भुनी हुई सब्जियां। सब्ज़ी को ग्रेवी में मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच tomato sauce. ये Homemade Tomato Sauce है और इसको बनाने का वीडियो भी मैंने अपलोड कर रखा है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी सा restaurant style kadai paneer बनकर बिल्कुल तैयार है। अब आप गैस को ऑफ कर दें और गार्निश के लिए अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। तो आप ये kadai paneer ज़रूर ट्राई करें, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि हम मिलकर बनाते रहें ऐसी और भी नई नई रेसिपीज़। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।